हेलो दोस्तों, Uttarakhand Toppers के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं आपका दोस्त शैलेश। हम पढ़ रहे हैं भारत का संविधान और इससे पहले जो हमने पढ़ा था वो संविधान एवं संविधानवाद में अंतर क्या है, हमने इससे पहले इस विषय पर चर्चा की थी। अगर आपने हमारी ये वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं। और आज का जो हमारा विषय है वो विषय है संविधान सभा का गठन एवं निर्माण। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक बात कहना चाहूँगा, अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आज का टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह टॉपिक अपना आप में दो सब्जेक्ट से कनेक्ट होता है, एक इंडियन मॉडर्न हिस्ट्री से और दूसरा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से। अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा और एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये टॉपिक आपको अब दो पार्ट में आएगा, part one and part two. Part two शुरू होगा आपका कैबिनेट मिशन से। इस वीडियो में हम बात करेंगे कैबिनेट मिशन से बैक हिस्ट्री की, कि आखिर हम कैबिनेट मिशन के रिपोर्ट के आधार पर जो संविधान सभा का गठन होता है यहाँ तक हम पहुँचे कैसे। एक बार उस पर हम हल्की फुल्की नज़र डालने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं अपना टॉपिक, संविधान सभा का गठन एवं निर्माण। संविधान सभा का आशय यहाँ पर आ, उन लोगों से है जिन लोगों के द्वारा हमारे देश के लिए, हमारे लिए एक व्यवस्था बनाई गई, एक संविधान बनाया गया। जब वह लोग कोई जब वह लोग संविधान बनाने बैठते थे या हमारे देश के लिए कानून बनाने बैठते थे तो उस सभा को संविधान सभा के नाम से जाना जाता था। संविधान सभा का गठन होता है कैबिनेट मिशन की रिपोर्ट के आधार पर। कैबिनेट मिशन जो कि भारत आया था मार्च 1946 में। हमारी संविधान सभा का गठन हुआ कैबिनेट मिशन की रिपोर्ट के आधार पर। मई 1946 में इस मिशन ने अपनी एक रिपोर्ट प्रस्तुत की और उस रिपोर्ट के आधार पर हमारी संविधान सभा का गठन हुआ। अब हम कैबिनेट मिशन तक पहुंचे कैसे, तो यहाँ तक जानने के लिए हम शुरुआत करते हैं बक्सर के युद्ध से। बक्सर का युद्ध सत्रह बक्सर का युद्ध सत्रह में हुआ और यह युद्ध भारतीय सेनाओं और अंग्रेजी अंग्रेज की सेनाओं के बीच हुआ। इस वक्त बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना को जो लीड कर रहे हैं वह है हेक्टर मुनरो। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ भी चुका है कि बक्सर का युद्ध, बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना को कौन लीड कर रहा था, और ये क्वेश्चन एक बार नहीं कम से कम दो तीन बार रिपीट हो चुका है। तो अब तो अंग्रेजी सेना को जो लीड कर रहे हैं वह है हेक्टर मुनरो।
और जो भारतीय सेना को लीड कर रहे हैं वह भारत के तीन राजा, जो दिल्ली के बादशाह हैं, मुगल बादशाह शाह आलम सेकंड, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और बंगाल के नवाब मीर कासिम। तो मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम सेकंड, इन तीनों राजाओं की सेनाओं ने मिलकर अंग्रेजी सेना के साथ युद्ध किया, जिसे हम बक्सर के युद्ध से जानते हैं, और इस युद्ध में अंग्रेजी सेना की जीत हो गई। इस युद्ध के पश्चात एक प्रकार से भारतीय भूमि पर अंग्रेजों का पूर्ण रूप से वर्चस्व स्थापित हो जाता है। ऐसा भी नहीं है कि इससे पहले अंग्रेजों के साथ युद्ध नहीं हुए हमारे, इससे पहले भी युद्ध हुए थे, परंतु वह युद्ध निर्णायक युद्ध नहीं थे। बक्सर का युद्ध एक निर्णायक युद्ध था, क्योंकि इस युद्ध के बाद एक प्रकार से अंग्रेजों का हमारी धरती पर, हमारी भूमि पर पूर्ण रूप से अधिकार हो जाता है। और यहीं से शुरुआत होती है ब्रिटिश औपनिवेशिक शासनकाल की। ब्रिटिश औपनिवेशिक शासनकाल का अर्थ हुआ कि अब जो भारतीय सत्ता है वो पूर्ण रूप से अंग्रेजों के हाथ में चली गई, ब्रिटिश सरकार के हाथों में चली गई। अब जो हमारे देश के लिए संविधान बनेगा, हम भारतीयों के लिए जो अब व्यवस्था बनाई जाएगी, हम भारतीयों के लिए जो अब कानून बनाए जाएंगे, वे कानून ब्रिटिश सरकार द्वारा बनाए जाएंगे, ब्रिटेन से, सॉरी, ब्रिटेन से बनाए जाएंगे। अब यहाँ पर समझने वाली एक बात यह है कि जो व्यवस्था हमारे लिए बनाई जा रही है, हम भारतीयों के लिए बनाई जा रही है, या जो संविधान हम भारतीयों के लिए बनाया जाएगा, या जो कानून हम भारतीयों के लिए बनाए जाएंगे और जिसको हमने फॉलो करना है, वे कानून बन रहे हैं कहाँ से? ब्रिटेन से, जो कि ब्रिटिश सरकार बना रही है, अंग्रेज लोग बना रहे हैं हम भारतीयों के लिए। अब वह लोग हमारे लिए व्यवस्था बना रहे हैं जो लोग ना तो पूर्ण रूप से हमारी राजनीतिक स्थिति से वाकिफ़ है, ना ही हमारी समाज, हमारी सामाजिक स्थिति से वाकिफ़ है, ना ही हमारी सांस्कृतिक स्थिति से वाकिफ़ है, और ना ही हमारे धर्म, जाति, रीति रिवाज, इन चीज़ों से पूर्ण रूप से वाकिफ़ है। अब वह लोग हमारे लिए अगर व्यवस्था बनाएंगे तो कैसी व्यवस्था बनेगी हमारी? एक अत्याचारी व्यवस्था होगी, शोषणकारी व्यवस्था होगी, और हुई भी यही है। अंग्रेज़ों का एकमात्र उद्देश्य है कि भारत से अधिक से अधिक आर्थिक लाभ कमाना है, और इस पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए वे जो व्यवस्था बनाते हैं वो इसी प्रकार की व्यवस्था बनाते हैं ताकि अंग्रेज़ों का प्रॉफिट हो सके, अंग्रेज़ों का विकास हो सके, अंग्रेज़ों की प्रोग्रेस हो सके। अब ऐसी व्यवस्था से हम भारतीयों को ना ही तो विकास हो रहा था, ना ही तो हमारी प्रोग्रेस हो रही थी, और ना ही तो हमें पर्याप्त अधिकार मिल रहे थे, और ना ही हमें स्वतंत्रता ही मिल रही थी। तो इस व्यवस्था के विरुद्ध में समय-समय पर हम भारतीयों के द्वारा आवाज़ उठाई गई, इसका विरोध किया गया, और यही हमारी चर्चा का विषय भी है कि कब कब इसका विरोध किया गया, कब कब आवाज़ उठाई गई।
तो पहली बार अंग्रेज़ों ने जो हम भारतीयों के लिए व्यवस्था बनाई, या हम कह सकते हैं कि पहली बार जो अंग्रेज़ों ने हमारे लिए संविधान बनाया, या फिर हम कह सकते हैं कि पहली बार अंग्रेज़ों ने जब हमारे लिए कानून बनाए, रूल बनाए, तो वो सत्रह सौ तिहत्तर में बनाए और जिसे हम रेगुलेटिंग एक्ट के नाम से जानते हैं। तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर 18 जुलाई 1947 भारत स्वतंत्रता अधिनियम तक का जो संवैधानिक विकास का इतिहास रहा है, वो हमारे संविधान के, संविधान सभा के, या हम बोल सकते हैं कि संविधान के गठन का इतिहास रहा है। समय समय पर अंग्रेज़ों द्वारा व्यवस्थाएँ बनाए गए, समय समय पर कानून बनाए गए और इस कानून के विरुद्ध, इस व्यवस्था के विरुद्ध समय समय पर हमारे द्वारा इसका विरोध किया गया। पहली बार जो संविधान सभा के गठन की बात की गई थी वो बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा की गई थी व्यक्तिगत तौर पर, और कहीं ना कहीं महात्मा गांधी जी ने भी इनडायरेक्टली वे में संविधान सभा के गठन की बात कही थी अपने असहयोग आंदोलन असहयोग आंदोलन के दौरान। असहयोग आंदोलन जो कि 1921 में हुआ। 1922 में गांधी जी ने कहा था कि भारत अपने भाग्य का फैसला खुद कर सकता है, यानी कि भारत अपने लिए व्यवस्था खुद बना सकता है। तो कहीं ना कहीं उन्होंने भी इनडायरेक्टली वे में संविधान सभा के गठन की बात कही थी। और इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए जब साइमन कमीशन भारत आया तो साइमन कमीशन का भी काफ़ी ज़ोरों शोरों से यहाँ पर विरोध किया गया, क्योंकि विरोध इसलिए कहा, इसलिए किया गया जो साइमन कमीशन था जिसका गठन 1927 में हुआ, साइमन कमीशन, इसका गठन 1927 में हुआ। इसका गठन क्यों हुआ? इसका गठन इसलिए किया गया था क्योंकि अंग्रेज़ों का एक प्रोसीजर था कि जब भी वो भारत, भारतीय लोगों के लिए एक व्यवस्था बनाते थे या भारतीय लोगों के लिए एक संविधान बनाते थे लगभग प्रत्येक दस साल बाद, तो वो अपनी एक टीम तैयार करते थे और वो टीम भारत आती थी, भारत की तात्कालीन स्थिति परिस्थितियों का जायजा लेती थी, हमारे राजनीतिक दलों के नेताओं से विचार विमर्श करती थी, बुद्धि वर्ग, बुद्धिजीवी वर्ग से विचार विमर्श करती थी और विचार विमर्श करने के बाद तत्कालीन स्थितियों और परिस्थितियों का जायजा लेने के बाद एक रिपोर्ट तैयार की जाती थी और उस रिपोर्ट के आधार पर हमारे लिए एक व्यवस्था बनती थी। तो 1927 में ब्रिटेन सरकार ने एक कमेटी गठित की सात लोगों की। इस कमीशन में सात लोग थे और सातों के साथ अंग्रेज़ थे और इस कमेटी को जो लीड कर रहे थे उनका नाम था साइमन, जिनके नाम पर इस जिनके नाम पर इस कमेटी का नाम साइमन कमीशन रखा गया। 1927 में इसका गठन हुआ और 1928 में ये कमेटी भारत आती है। अब जैसे ही यह भारत की भूमि पर कदम रखती है, वैसे ही हम भारतीय द्वारा इसका विरोध किया जाता है। Simon commission go back, Simon commission go back के नारे लगाए जाते हैं, काले झंडे दिखाए जाते हैं इन लोगों को।
क्योंकि हमारी ये मांग थी कि जो ये साथ के साथ जो अंग्रेज़ लोग हैं, ये आ रहे हैं भारत में और इनकी रिपोर्ट के आधार पर हम भारतीयों के लिए एक व्यवस्था बनाई जाएगी, एटलीस्ट इस कमीशन में हमारी भी भागीदारी होनी चाहिए। क्योंकि जो ये साथों के साथ अंग्रेज़ लोग हैं, ये हमारी भारत की स्थिति परिस्थितियों से पूर्ण रूप से वाकिफ नहीं है, तो इसमें हमारी भी भागीदारी होनी चाहिए, ये हमारी मांग थी। और जब इसका भारत में काफ़ी ज़ोर शोर से विरोध किया गया तो यहाँ पर साइमन कमीशन ने हम भारतीयों के सामने एक चैलेंज रखा और चैलेंज वो ये था कि अगर आप लोग इतने ही सक्षम है कि आप अपने लोग आप अपने लिए व्यवस्था खुद बना सकते हैं, तो आप सभी भारत की जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं सभी एक मत होकर अपने लिए एक संवैधानिक संवैधानिक ड्राफ्ट तैयार करें। लेकिन शर्त उसमें यह थी कि सभी राजनीतिक पार्टियां उसमें एक मत होनी चाहिए। तो इस चैलेंज को हम लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया। फिर हम फिर एक कमेटी का गठन किया गया मोतीलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में, और उस कमेटी के द्वारा एक संवैधानिक ड्राफ्ट तैयार किया गया, यानी कि हम भारतीयों ने अपने लिए एक व्यवस्था अपना आप बनाई और वह व्यवस्था हमने साइमन कमीशन के सामने समक्ष रखी, जिसे कि ब्रिटेन सरकार ने या साइमन कमीशन ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया, क्योंकि अंग्रेज़ों का एक क्या उद्देश्य है कि भारत से अधिक से अधिक आर्थिक लाभ कमाना, और जो संवैधानिक ड्राफ्ट हमारे द्वारा रखा गया, इस ड्राफ्ट में या इस व्यवस्था में अंग्रेज़ों का अपना लाभ नहीं, इसमें इस व्यवस्था में अंग्रेज़ों का लाभ निहित नहीं था, इसलिए उन्होंने अपने कारणों से इस व्यवस्था को अस्वीकार कर दिया। अभी तक हमारी मांग क्या है? हमारी मांग है कि भारत में संविधान सभा का गठन हो और उस संविधान सभा में हम भारतीयों की भागीदारी हो। लेकिन कांग्रेस पार्टी का एक अधिवेशन होता है 1929 में लाहौर में, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी नेहरू जी की अध्यक्षता में, और इस कांग्रेस के अधिवेशन में पंडित लाल नेहरू जी के द्वारा पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा कर दी जाती है। अभी तक मांग चल रही है संविधान सभा की, और अब यहाँ पर घोषणा की जाती है पूर्ण स्वतंत्रता की। और इस घोषणा के पश्चात भारत में पहली बार स्वतंत्रता दिवस का जो झंडा फहराया गया था, जो स्वतंत्रता का पहली बार जो झंडा फहराया गया वो 26 जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर लाहौर में फहराया गया था। ये क्वेश्चन ये, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है कि भारत में पहली बार स्वतंत्रता दिवस का झंडा कब फहराया गया, तो इसका आंसर है छब्बीस जनवरी छब्बीस जनवरी 1930। कहाँ? लाहौर में, रावी नदी के तट पर, जवाहरलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में।
इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए कांग्रेस ने भी संविधान सभा के गठन की बात कही, कांग्रेस पार्टी ने। लेकिन पार्टी के तौर पर अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस पार्टी ने पहली बार संविधान सभा के गठन की बात कही थी, तो वह पार्टी है स्वराज पार्टी, जिसका गठन 1923 में हुआ और इसके अध्यक्ष थे सी आर दास, जिसको हम देशबंधु के नाम से जानते हैं। तो स्वराज पार्टी का गठन किया था सी आर दास जी के द्वारा और मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा। सी आर दास जी इसके अध्यक्ष थे और मोतीलाल नेहरू जी इसके सचिव थे। तो पहली बार पार्टी के तौर पर संविधान सभा के गठन की बात कही गई स्वराज पार्टी के द्वारा और व्यक्तिगत तौर पर कही गई बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम भारतीयों के द्वारा 1936 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था <clears throat> लखनऊ में, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में, <clears throat> सॉरी, तो इस अधिवेशन में भी संविधान सभा के गठन की बात को फिर से दोहराया गया और आगे के जो अधिवेशन हुए 1937 में, 1938 में, उन अधिवेशनों में भी संविधान सभा के गठन की बात को दोहराया गया, लेकिन अंग्रेजों द्वारा इसको बार-बार अस्वीकार किया गया। लेकिन अंग्रेज़ों ने इनडायरेक्टली वे में अगस्त प्रस्ताव में ये उन, जो 1940 में लाया गया था अंग्रेज़ों ही द्वारा, तो इस अगस्त प्रस्ताव में अंग्रेज़ों ने इनडायरेक्टली वे में जो हमारे संविधान सभा के गठन की इतने लंबे समय से मांग चल रही है, उस संविधान सभा के गठन की मांग को एक्सेप्ट किया जाता है पहली बार इनडायरेक्टली वे में। और इस वक्त जो ये अगस्त प्रस्ताव लाया गया, या फिर हम कह सकते हैं कि जो अगस्त प्रस्ताव रखा गया, जो हमारे भारत के इस वक्त जो गवर्नर जनरल थे वो थे लॉर्ड लिनलिथगो। तो लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा अगस्त प्रस्ताव 1940 में रखा गया और इस प्रस्ताव में इनडायरेक्टली वे में अप्रत्यक्ष रूप से भारत की जो इतने लंबे समय से मांग चलती आ रही है संविधान सभा के गठन की, उस मांग को स्वीकार किया गया। लेकिन 1940 में अगस्त प्रस्ताव के समय पर यह मांग को स्वीकार क्यों किया गया अंग्रेजों के द्वारा? इसके पीछे एक कूटनीतिक राजनीति थी। वह राजनीति क्या थी? आपको पता होगा कि 1939 में एक, अ, 1939 में सेकंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो चुका था, जो 1945 तक चला। अब 1939 में सेकंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो चुका है, अंग्रेजों को अधिक से अधिक सैनिकों की ज़रूरत है और भारत ने इस वर्ल्ड वॉर में, इस सेकंड वर्ल्ड वॉर में भा-, अंग्रेजों की सहायता करना मना कर दिया कि हम अंग्रेजों की सहायता नहीं करेंगे, क्योंकि एक गुलाम देश किसी देश, दूसरे देश की स्वतंत्रता के लिए कैसे लड़ाई लड़ सकता है? स्व-, दूसरे देश की स्वतंत्रता के लिए वही देश लड़ाई लड़, लड़ सकता है या वही देश सहायता कर सकता है उस देश की जो देश स्वतंत्र हो। लेकिन हम तो गुलाम हैं, और गुलाम कैसे दूसरे की स्वतंत्रता के लिए लड़ाई लड़ सकते हैं? या तो हमें स्वतंत्र कर दीजिएगा तभी हम आपकी सहायता करेंगे।
तो इस स्थिति को संभालने के लिए अंग्रेज़ों ने जो भारत, भारतीय लोगों को एक प्रकार से लालच दिया जाता है कि जो आपकी लंबे समय से मांग चलती आ रही है, उस मांग को हम स्वीकार करते हैं और आपके लिए जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो जाएगा तो हम एक संविधान सभा के गठन की इसके ऊपर विचार विमर्श करेंगे। लेकिन ये भी एक प्रकार से एक लालच देने वाला प्रस्ताव था जिसको कि मुस्लिम लीग ने, कांग्रेस पार्टी ने अस्वीकार कर दिया। फिर अंग्रेज़ों ने एक मिशन क्रिप्स मिशन भारत आया मार्च 1942 में, जो कि ब्रिटिश सरकार के कैबिनेट स्तर के मंत्री थे। क्रिप्स, वो भारत आते हैं, भारत के राजनीतिक दलों से विचार विमर्श किया जाता है और फिर से संविधान सभा के गठन की बात की जाती है अंग्रेज़ों के द्वारा या ब्रिटिश सरकार के द्वारा, और कांग्रेस और मुस्लिम लीग अपने अपने कारणों से इस प्रस्ताव को फिर से अस्वीकार कर देती है। अब 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हो चुका है, 1946 में ब्रिटेन में सत्ता परिवर्तन हो चुकी है। अब 1946 में भारत में या भारत की तात्कालीन परिस्थितियों का जायजा लेने के लिए, भारत की तात्कालीन स्थिति का पता लगाने के लिए एक मिशन भेजा जाता है जिसको हम कैबिनेट मिशन के नाम से जानते हैं। इस कैबिनेट मिशन में तीन लोग थे, एक थे पैथिक लॉरेंस, अलेक्जेंडर और क्रिप्स। इस कैबिनेट मिशन के जो अध्यक्ष थे वे थे पैथिक लॉरेंस। अब ये जो कैबिनेट मिशन, इसको नाम क्यों दिया गया? इन तीन लोगों की एक टीम थी और ये तीन लोग ब्रिटिश सरकार की कैबिनेट स्तर के मंत्री थे, इसलिए इसको कैबिनेट मिशन के नाम से जाना गया। ये भारत आता है 1946 में, मार्च 1946 में। मई 1946 को ये अपनी एक रिपोर्ट प्रस्तुत करता है और इस रिपोर्ट के आधार पर इस कैबिनेट मिशन की रिपोर्ट में भारतीय संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव रखा जाता है अंग्रेजों द्वारा, और अब इस प्रस्ताव को हम भारतीयों द्वारा भी स्वीकार कर लिया जाता है। अब इस रिपोर्ट के आधार पर भारतीय संविधान सभा का गठन होना है, कैसे होना है, और जो ये सदस्य इस संविधान सभा में जो हम भारतीय जो ये सदस्य होंगे कहाँ से चुनकर आएंगे, कैसे चुनकर आएंगे, तो इस पे चर्चा करेंगे हम अपनी आने वाली नेक्स्ट वीडियो में, पार्ट टू में। इस टॉपिक का जो पार्ट टू आएगा वो कैबिनेट मिशन से शुरू होगा। पार्ट वन में हमने जो समझने की कोशिश करी है कि हम कैबिनेट मिशन तक पहुँचे कैसे हैं और कहाँ से इसकी शुरुआत होती है। तो जो हमारा जो भारतीय संवैधानिक विकास का इतिहास रहा है, चूँकि मैंने पहले भी बताया आपको कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर 18 जुलाई 1947 के भारत स्वतंत्रता अधिनियम तक के विकास का इतिहास रहा है। तो हमने अभी तक जो बात की है और जिसमें पॉइंट आए हैं वो पॉइंट इंपॉर्टेंट है, जैसे कि कैबिनेट मिशन कब भारत आया, बक्सर का युद्ध कौन लीड कर रहा था, स्वराज पार्टी इसका गठन किसने किया, या भारतीय संविधान सभा के गठन की बात पहली बार व्यक्तिगत तौर पर किसने कही, बाल गंगाधर तिलक जी ने कही। अगर पार्टी के तौर पर पूछा जाता है एग्जाम में क्वेश्चन तो स्वराज पार्टी आंसर आएगा इसका।
और स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? सी आर दास जी ने किया था, जिसको हम देशबंधु के नाम से जानते हैं। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है कि निम्न में से देशबंधु को, निम्न में से देशबंधु किसे कहा जाता है, तो वह है सी आर दास जी। लेकिन कांग्रेस ने पहली बार संविधान सभा के गठन की बात को कब, या फिर कांग्रेस ने पहली बार संविधान सभा के गठन की बात को कब कहा? तो 1936 के अपने लखनऊ अधिवेशन में। और इस अधिवेशन के जो अध्यक्ष थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। या फिर इसमें निकल कर आते हैं पॉइंट आपके कि भारत ने पहली बार स्वतंत्रता दिवस का झंडा कब फहराया? 26 जनवरी 1930 को। या फिर अंग्रेजों ने पहली बार भारतीय संविधान सभा के गठन की मांग को कब स्वीकार किया? तो अगस्त प्रस्ताव 1940 में। तो इस तरह के आपके काफ़ी सारे पॉइंट निकल कर आते हैं एग्जाम के दृष्टिकोण से। आप इनको, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और ये सारे के सारे पॉइंट जो मैंने आपको गिनाए हैं अभी ये एग्जाम में आ चुके हैं और, और भी इसमें से कई पॉइंट निकलते हैं। तो आगे हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि जो कि शुरू हो गया आपकी कैबिनेट मिशन से कि हमारी संविधान सभा का गठन कैसे हुआ और इसमें जो संविधान सभा में जो सदस्य थे ये कहाँ से आए हैं, कैसे चुनकर आए हैं और इसके बाद हमारा संविधान बनना शुरू हो जाता है। इसी के साथ आज का टॉपिक हम ये यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे शुरू करेंगे हम नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट टू में इसी टॉपिक का कैबिनेट मिशन से। तब तक आप पढ़ते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।